हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज की क्लास और आज की वीडियो, आज का कन्वर्सेशन इस पे होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जिनसे मैंने बातें की और कॉलिंग करवाएँ, जो हमारे पास एग्जिस्टेंस में पढ़ रहे थे पेड ऐप पे उनसे भी, और अदर जो ऑफलाइन में आते हैं उनसे। तो उन सभी से हमने बिल्कुल पूछा। ज़्यादातर बच्चों का कहना था कि सर हमने ना अभी ना ज़्यादा कुछ किया नहीं है, दो चैप्टर किए हैं, तीन चैप्टर किए हैं और अब हम स्टार्ट करेंगे। तो मुझे लगता है कि दस दिन नहीं बचे, आपके आठ दिन बचे हैं टोटल। कुछ ऐसा स्पेसिफिक मैं आपके लिए चैप्टर्स को फाइंड करूँ जो कि प्रोबेबिलिटी बेसिस पे आपके उसमें से अगर क्वेश्चन आते हैं तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाएं। दूसरी चीज़, जो बच्चे पूरा सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं मुझसे, वो इस वीडियो उनके लिए बेनिफिट मिल सकता है, लेकिन इस पे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं जाना। आपने पूरा सिलेबस किया है तो आप पूरे सिलेबस का अच्छे से रिवाइज करें, क्योंकि ये वीडियो जो है मैं वो क्वेश्चंस बताऊंगा जिसमें से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आते भी हैं। तो हम यूनिट नंबर वन की बात करें तो यूनिट नंबर वन को भी मैं स्पेसिफिकली दो पार्ट में बांट दूंगा और यूनिट नंबर वन ना आपके एग्जाम में पंद्रह नंबर का पूछा जाएगा। तो दो पार्ट में बांटूं तो इसमें से जो क्वेश्चंस बनना है, एक बनना है दस नंबर का और एक बनना है पांच नंबर का, और शायद एक क्वेश्चन पंद्रह का भी आ जाए। तो अगर यूनिट नंबर वन की मैं बात करूं तो यूनिट नंबर वन में पहला चैप्टर मैं अलग रखूंगा इक्विटी शेयर कैपिटल का, दूसरा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और तीसरा बोनस, और हालांकि मैं इन दोनों को एक ही चैप्टर मानता हूं, चौथा बायबैक। इन सभी चैप्टर को मैं एक ही चैप्टर के कैटेगरी में रख रहा हूं। दूसरी तरफ मैं चैप्टर रखना चाहता हूं डिबेंचर और ईसॉप और एक है हमारा अंडरराइटर। इन दोनों के बीच में आपका आएगा और, मतलब एक क्वेश्चन इस टॉपिक्स पे बना के अलग कर देंगे और एक क्वेश्चन इस टॉपिक पे बना के अलग कर देंगे, दोनों में से एक करो। तो आप खुद समझदार हो कि भाई जब ये टॉपिक से आएगा क्वेश्चन एक और इसको अलग कर सकते हैं एग्जामिनर, तो हम एक कोई भी चूज कर लें। तो मैं थोड़ा काम आसान कर रहा हूं आपका। सर जो इक्विटी शेयर वाला है ना, इक्विटी शेयर वाला आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड वाला है।
प्रेफरेंस शेयर मैंने रिवीजन करा दिया है, रिविजनरी वीडियो डल चुका है, आप अच्छे से देखिए। मात्र दो घंटे में पूरा चैप्टर खत्म हो, इतना तो करना पड़ेगा आपको, और उसके साथ साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर। सर बोनस ही रिवीजन वीडियो आने वाला है आपका, रिकॉर्डिंग चल रही है, तो बोनस और ये ये सिर्फ एक घंटे में मैं पूरा बोनस आपको करा दूंगा। बायबैक भी सिर्फ एक घंटे में करा दूंगा। तो ट्वेल्थ वाले इस चैप्टर को एक घंटे में कराना पॉसिबल नहीं है, इसको आप संभाल लीजिए, बाकी ये तीन मुझे दे दीजिए, मैं चार घंटे में पूरा करा दूंगा। और ऐसा नहीं कराऊंगा कि आपके एग्जाम से क्वेश्चन होंगे नहीं, सारे क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे उसके, ठीक है। तो इसमें से आप ये पूरा टॉपिक करके जाएं। जिन बच्चों ने पूरा कर रखा है पूरा करें। सर डिबेंचर में से भी कुछ टॉपिक बता दीजिए जो करके जा सकते हैं। एक तो वो है हमारा कन्वर्जन और एक है ex interest and cum interest, ये दो टॉपिक इसमें से आप करके जाए रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर में से। सिंकिंग फंड भी इसमें से हाईली इंपॉर्टेंट है। सिंकिंग फंड मैं कहूंगा थोड़ा अवॉइड करें जब ये सेक्शन कर रहे हैं, ये थोड़ा सा टफ होता है और बच्चों को समझ नहीं आता। जिन्होंने कर रखा है ओके। सर इसॉप भी मैं रिवीजन करा दूंगा। देखो कोई बच्चा हो सकता है सर मैंने तो ये वाला सेक्शन चूज किया, आप ये वाला तो कर रहे हो लेकिन ये तो करा ही नहीं रहे हो, हमारी तो डिबेंचर स्ट्रांग है, तो उनके लिए भी मैं बता रहा हूँ। अंडरराइटर में से आपका ये भी मैं कोशिश करूंगा रिवीजन में आ जाए, लेकिन पॉसिबल नहीं बन पा रहा है, लेकिन कोशिश रहेगा। जिसके ऊपर मैं टिक लगा रहा हूं ना उसको तो मैं हंड्रेड परसेंट, ये तो रिवीजन हो ही गया डन, इसको मैं संडे वाले दिन रिवीजन करके डाल दूंगा, ठीक है। तो जो बच्चे ये सेक्शन स्ट्रांग करके बैठे हैं वो इसी पे आ जाएं, दूसरी तरफ ना देखें, सिर्फ इसी पार्ट को स्ट्रांग कर। जिन बच्चों ने ये वाला सेक्शन स्ट्रांग कर लिया वो इसी पे रहे, और जिन बच्चों ने कुछ भी नहीं करा तो उनके लिए ये है कि सर ये वाला पार्ट आप स्ट्रांग कर लें, और जिन बच्चों ने दोनों कर रखा है दोनों अच्छे से। ये यूनिट वन है सर। इसके बाद unit number two, sir unit number two जो है ये पच्चीस नंबर का है आपका, यूनिट टू जो है पच्चीस का है। अब इसके अंदर से पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन आएगा फाइनल अकाउंट, जिसका रिवीजन पॉसिबल नहीं है, वीडियो सारी डली है, आप देखिए। इसके अंदर एक से डेढ़ दिन का टाइम लीजिए, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आएगा। अगला ए एस ट्वेंटी, मैं बहुत जल्दी इसकी रिवीजन की वीडियो लेके आऊंगा। कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये दस नंबर का सवाल आएगा, और साथ के साथ आपका रेशो, ये एग्जामिनर ने अभी तक क्लियर नहीं करा कि रेशो लेंगे या नहीं लेंगे, मैं रेशो की डाल दूंगा फोल्डर के अंदर, ठीक है। तो ये 25 नंबर का है, तो मैं आपको रिकमेंडेशन, क्योंकि अभी जो है जिन बच्चों ने कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए मैं तैयारी करवा रहा हूँ, वो किस तरीके से कर पाएंगे। जिन्होंने सारे चैप्टर कर लिए वो तो बिल्कुल रिलैक्स हैं। आप टेस्ट हो रहा है डेली पाँच बजे मैं टेस्ट ले ही रहा हूँ, आप टेस्ट में आइए और दीजिए।
तो उनको ये चैप्टर करना चाहिए, एक ये चैप्टर करना चाहिए और एक ये चैप्टर एस ट्वेंटी ये छोड़कर जा, ये कर लें। Cash flow statement exactly twelfth standard वाला था, थोड़े से एडजस्टमेंट एक्स्ट्रा है, मैंने करवा दिए हैं। एस ट्वेंटी बहुत बहुत आसान है, एक घंटे में पूरा करा दिया और इसमें से सवाल पूछा जाएगा। और फाइनल अकाउंट फॉर्मेटिंग बेस, तो आप रेशो को एक बार को छोड़ के जा सकते हैं। लेकिन कुछ बच्चे बोले सर हमें तो रेशो ही किया था। इसमें एक कॉलेज के कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमें ना इक्विटी स्टेटमेंट कराया, वो पाँच दस मिनट का काम है, वो रिवीजन में बता दूंगा किस तरीके से किया। तो मैंने दो यूनिट का आपके साथ एनालिसिस किया। आपके पास ये टारगेट है कि ये दो यूनिट आप अगले दो दिन के अंदर, दो से तीन दिन में खत्म कर लो। आज है आपका, मॉर्निंग में वीडियो डाल रहा हूं मैं, आज है आपका सैटरडे, सैटरडे पूरा टाइम लगाइए इसी प्लानिंग के हिसाब से, पहला पेपर है। संडे और मंडे, ट्यूसडे को, ट्यूसडे को मैं बाकी के दो यूनिट के और आपके साथ बोलूंगा इसमें से कौन सा टॉपिक करना चाहिए, ठीक है। तो मैं अब और वाले पे भी चल रहा हूं। सर इस यूनिट में और आएगा क्या? हाँ बिल्कुल, इस यूनिट में और बनेगा, और बनेगा फाइनल अकाउंट, और इसके साथ आ सकता है एक छोटा सा रेशो, या रेशो की जगह पे ईपीएस आ जाएगा, ठीक है। इसमें रेशो पूछ सकते हैं, छोटा सा एक रेशो पूछ सकते हैं या थ्योरी। इसके और में डालेंगे वो ईएफएस और और में डालेंगे आपका एएस ट्वेंटी। जो संभावनाएं बन रही हैं वो इस हिसाब से बन रही हैं, तो इसके अंदर भी आपके पास स्पेसिफिक चीजें मिल गई। देखो आप कैश फ्लो और फाइनल अकाउंट में से एक चैप्टर चूज कर, क्योंकि इसमें ऑप्शन में और में आएगा ही आएगा। तो आपका अगर कैश फ्लो स्टेटमेंट स्ट्रांग है, टाइम कम बचा है, इसको कर लीजिए और ए एस ट्वेंटी को कर लीजिए बेझिझक। फाइनल अकाउंट को पढ़ के जाइए क्योंकि आगे चैप्टर में यूज होगा, बस एक बार देख लेना है, ठीक है। और रेशो की वीडियो मैं डाल दूंगा, बेसिक बेसिक सी चीजें हैं, वही ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जो रेशो किया था अगर आपको याद है रिसेंटली ठीक है, नहीं तो जो मैंने पहले वीडियो कराया हुआ है वही मैं पुराने रिकॉर्डेड डाल दूंगा, फ्रेश इस पे मैं कोई रिवीजन वीडियो नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये था आपका यूनिट टू। वन और टू में मैंने सिलेक्शन वाइज भी बता दिया। वन में से आपका क्या आएगा इस यूनिट में से, और इस चैप्टर इस चैप्टर में ऑप्शन रहेगा। टू में कैश फ्लो और फाइनल अकाउंट में ऑप्शन आएंगे। तो थोड़ा बहुत मैं आपका काम आसान करना चाहता हूं और मैं ये सारी बातें आपको प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे बता रहा हूं, फ्रिक्वेंटली जो कि पूछे जाते हैं as per my past experience.
एग्जामिनर की मर्जी है, वो कुछ भी कर सकते हैं। तो मैं बता रहा हूँ कि देखो, क्योंकि नौ दिन में जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं उनके लिए ये भी बहुत हेल्पफुल है, लेकिन जिन्होंने पूरा सिलेबस किया वो पूरा करके जाएं, ठीक है। तो होपफुली आपको इससे बेनिफिट मिलेगा। अगर मेरी वीडियो से आपको वैल्यू मिलती है और आपका हेल्प हो रहा है, चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ के साथ आप अपने फ्रेंडों को भी बता सकते हैं, हेल्प करते रहिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो।